तो Geometry Box हम सभी को बहुत ज़्यादा पसंद है एंड साथ में अगर वो कुछ यूनिक ऑफर करे तो तो और ही अच्छा है। तो आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ इस कैमलिन की तरफ से आने वाला कुछ ऐसा ही Geometry Box जो कि है Camlin two in one geometry and pencil box. तो गाइस ये जो केस यहाँ पे आप देख रहे हैं ये टू इन वन फंक्शन करता है। एक तो आपका ये Geometry Box के जो इक्विपमेंट्स आते हैं वो तो इसमें आपको देखने को मिलते ही हैं, साथ ही साथ इसमें आपको काफ़ी सारी एक्स्ट्रा स्पेस मिल जाती है जिसमें आप अपना एक्स्ट्रा आइटम भी स्टोर कर पाएंगे। तो देखते हैं गाइस एग्जैक्टली आप इस Geometry Box में कितना आइटम स्टोर कर सकते हैं एंड इसकी टूल्स कैसे हैं। तो मेरा नाम है Arpit, आप देख रहे हैं Student Yard, जब हम आपके लिए लेके आते हैं India best stationery content and ऐसे ही कंटेंट को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके रखें। तो गाइस स्टार्ट करते हैं इस बॉक्स की Unboxing से। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कुछ इस टाइप की पैकिंग में हमें देखने को मिलता है। ऊपर से ऐसी पैकिंग आती है। इसका जो प्राइस है वो मेंशन है टू हंड्रेड रुपीज़। यहाँ पे इसकी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। इसको हम पुल आउट करते हैं यहाँ से, तो ऐसा कुछ बॉक्स हमको देखने को मिलता है। इसको साइड में रखते हैं एंड गाइस इस टाइप का एक प्लास्टिक केस दिखता है हमें। ऊपर ब्रांडिंग है Camlin टू इन वन की एंड काफ़ी अच्छा लग रहा है ये देखने में। आप देख सकते हैं कुछ इस टाइप से काफ़ी बड़ा सा बॉक्स आपको दिया गया है। जनरली हमको मेटल शीट या फिर टिन बॉक्सेस देखने को मिलते हैं Geometry बॉक्सेस में, बट ये थोड़ा सा यहाँ यूनिक है। यहाँ पे आपको प्लास्टिक केस दिया हुआ है, काफ़ी अच्छा एक ब्रीफ केस टाइप का ये लग रहा है। इसको मैं ओपन करता हूँ गाइस, तो ओपन करने के लिए रोटेट करना पड़ेगा एंड यहाँ पे एक नॉब है, इसको मैं लिफ्ट करता हूँ एंड यहाँ से ये ओपन हो जाता है। तो गाइस आप देख सकते हैं कुछ इस टाइप का व्यू है। सबसे ऊपर हमको दिख रहे हैं गाइस कुछ मैकेनिकल पेंसिल। तो देखते हैं भाई कौन से मैकेनिकल पेंसिल्स हैं। तो सबसे पहले मुझे यहाँ देखने को मिल जाती है यहाँ पे कैमलिन की तरफ से आने वाली एक मैकेनिकल पेंसिल जो कि कुछ इस टाइप से दिखती है। प्लास्टिक की मैकेनिकल पेंसिल है। आप यहाँ दबाएंगे तो यहाँ पे निब निकल के आती है एंड अच्छी बात यह कि यहाँ पे आपको टू एम एम का निब साइज देखने को मिलता है। That's great guys. तो नॉर्मल एच भी ऐसा ही फील देगा आपको। Then एक और मैकेनिकल पेंसिल है, वाह एक और पेंसिल। तो यहाँ हमें देखने को मिलती है कुछ इस टाइप की कैमलिन मैकेनिकल पेंसिल। यहाँ कोई ब्रांडिंग नहीं है स्पेसिफिक नेम की। अगर आप मैं इसको भी दबाता हूँ तो आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको देखने को मिलती है पॉइंट सेवन एम एम की लीड, तो काफ़ी अच्छी लग रही है ये भी मुझे। इनको यूज़ करके देखेंगे आगे, इसको भी हम साइड में रख देते हैं। और गाइज यहाँ पे हमको देखने को मिल जाता है एक रूलर। एंड अच्छी बात मालूम है क्या है कि ये सब चीज़ें इसमें काफ़ी अच्छे से फंसी हुई हैं। तो आप देख सकते हैं रूलर का भी यहाँ होल्डर दिया हुआ है, जैसे इधर उधर वॉबल नहीं करेगा। तो कैमलिन का एक स्टैंडर्ड रूलर दिया गया है, इसको हम रखते हैं साइड में। एंड यहाँ पे आपको कुछ स्टोरेज स्पेस दिखेगी एक्स्ट्रा अगर आप पेन रखने के लिए। इसको हम लिफ्ट अप करते हैं तो गाइज ये इसका फर्स्ट लेवल निकल जाता है। एंड नीचे आते हैं हमारे ज्योमेट्री के टूल्स गाइज। तो यहाँ देख सकते हैं आप, आपको देखने को मिलता है एक इरेजर, यहाँ पे आपको मिलता है एक डिवाइडर, एक कंपास, कुछ मैकेनिकल पेंसिल की लीड्स, एक शार्पनर, एक इरेजर का यहाँ पे केस है ये इसका। Then यहाँ पे कुछ आपको सेट स्क्वायर एंड प्रोटेक्टर देखने को मिल जाते हैं। तो इनको हम ओपन करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे मेरे पास आ गया है मेरा कंपास। तो यहाँ देख सकते हैं कुछ इस टाइप का मेटेलिक बिल्ड में कंपास आपको देखने को मिल जाता है। स्टैंडर्ड सा डिज़ाइन है, आपको स्टैंडर्ड नॉर्मल डिज़ाइन जो है वो देखने को मिलता है। आ, इसको आप ओपन करेंगे then आप यहाँ पे अपनी पेंसिल इंसर्ट कर सकते हैं। इनको यूज़ करके भी हम देखने वाले हैं।
अभी तो मुझे देखने में क्वालिटी अच्छी लग रही है। यहाँ पे आपको कोई लॉकिंग मैकेनिज्म नहीं मिलता, ये स्टैंडर्ड आपको बस इसको पुल करना होता है, स्टैंडर्ड ये रेजिस्टेंस से ही चल रहा है। तो इसको मैं रखता हूँ साइड में। एंड then हमको देखने को मिलता है एक डिवाइडर। अच्छी बात यह है कि डिवाइडर एंड कंपास भाई यहाँ पे आपको सेपरेट सेपरेट देखने को मिलते हैं। तो दिस इज़ द डिवाइडर, ये भी मेटेलिक है पूरा, आप यहाँ देख सकते हैं। गुड। देन हमको गाइस यहाँ पे कुछ लीड्स देखने को मिल जाती हैं। तो ये है पॉइंट सेवन एम की एच बी लीड्स, तो दस लीड्स होंगी इसके अंदर। एंड देन एक मैकेनिकल पेंसिल भी है जिसको आप आई गेस यूज़ कर सकते हैं अपने कंपास के साथ। तो यहाँ पे देख सकते हैं आप ब्लू कलर स्कीम फॉलो करी है कैमलिन ने, एंड यहाँ पे आप इसको अटैच कर पाएंगे एंड देन उसको यूज़ कर पाएंगे। इसको भी आप दबाएंगे तो यहाँ से लीड निकल के बाहर आ जाती है। इसके बाद गाइस यहाँ पे हमको देखने को मिल जाते हैं सेट स्क्वायर्स। तो इरेजर मैं हटाता हूँ, इरेजर चिपक गए थे इससे। ओके, तो ये है हमारे पास प्रोटेक्टर एंड सेट स्क्वायर, तो इनको मैं निकाल लेता हूँ गाइस। तो इस टाइप से हमें देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पे जो प्रोटेक्टर है ये ठीक ठाक क्वालिटी का है। यहाँ पे बेसिकली यहाँ पे होल दिया हुआ है तो इससे थोड़ा सा फ्लिम्जी ये लग रहा है, बट अगेन ये कुछ इस टाइप का प्रोटेक्टर दिखता है। मार्किंग्स यहाँ पे क्लियर है। देन यहाँ पे हमें सेट स्क्वायर का सेट देखने को मिल जाता है। ये रहा एक एंड एक और सेट स्क्वायर ये अंदर यहाँ पे लगा हुआ है। तो ये हमें कुछ इस टाइप की क्वालिटी देखने को मिलती है। तो ये मुझे ठीक ठाक क्वालिटी लगी। तो गाइस अब आता है मेन क्वेश्चन कि अगर आप इसको एज बॉक्स यूज़ करते हैं तो आप क्या क्या इसमें एक्स्ट्रा कैरी कर पाएंगे। तो यहाँ पे मैं इन सारी चीज़ों को वापस रख देता हूँ। एंड देन गाइस ये मैंने इसको ऊपर वाला जो इसका हिस्सा था उसको लगा दिया है। अब आप यहाँ देख सकते हैं कि आपको यहाँ पे दो मैकेनिकल पेंसिल रखने की जगह मिलती है, तो उसमें तो यहाँ पे इसकी जो ऑलरेडी आई है साथ में वो पेंसिल्स ही आ जाती हैं। एंड यहाँ पे रूलर रखा हुआ है। तो गाइस यहाँ पे मेरे पास एक कुछ एक्स्ट्रा पेन्स, इनको मैं रख के देखता हूँ कि ये भाई कितने स्टोर हम इन पर कर सकते हैं। तो पहले ये जो पतले वाले पेन है इसको मैं रख देता हूँ। देन यहाँ पे एक फ्रिक्शन पेन है मेरा, एक यहाँ पे मेरे पास है लग्जर का फाइन लाइनर, और देखते हैं यहाँ पे एक जेट स्ट्रीम भी यहाँ पे आता है क्या, इसको मैं फिट करने की कोशिश करता हूँ। नहीं, ये तो फिट यहाँ नहीं होगा, हल्का सा फिट हो गया है। इसको हम बंद करते हैं गाइस। तो ओके, अभी ये बंद यहाँ पे आप देख सकते हैं ये बंद नहीं हो पा रहा है सही से, तो किसकी वजह से नहीं हो पा रहा, इसको हम निकाल देते हैं भाई, इसके बिना अगर बंद हो जाए तो। ओके, इसकी लीड को अंदर कर देता हूँ, ठीक है। एंड अब मैं ट्राई करता हूँ गाइस। ओके, तो अब ये गाइस कुछ हल्का हल्का बंद हो गया है। तो आप यहाँ देख सकते हैं कुछ इस टाइप से इसका जो ऊपर वाला कॉलम है इसमें आप ऐसे तीन पेन्स कैरी कर सकते हैं। और अगर मैं मैकेनिकल पेंसिल यहाँ पे निकाल दूँ, मान लेते हैं कि आप दो कैरी नहीं करेंगे सिर्फ एक ही करेंगे, तो देखते हैं इसके अंदर और क्या क्या आता है। तो यहाँ पे मेरे पास है यूनिबॉल का टू वन फाइव रिब, तो यहाँ पे मेरे पास है यूनिबॉल का टू वन फाइव रिफिलेबल पेन, इसको मैं यहाँ इंसर्ट कर देता हूँ। देन यहाँ पे मेरा आ गया जेट स्ट्रीम, तो इसको भी डाल देते हैं हम। एंड यहाँ पे एक मैकेनिकल पेंसिल भी मान लीजिए हम कैरी करते हैं, तो कुछ इस टाइप से मैं इसको डाल देता हूँ। एंड इसको मैं बंद करता हूँ तो ये बंद नहीं हो रहा है क्योंकि आप यहाँ पे ज़्यादा मोटे पेन नहीं लगा पाएंगे। तो इसको मैं थोड़ा सा टर्न करके रखता हूँ कुछ इस टाइप से। अब ये बंद हो जाना चाहिए गाइस। ओके, थोड़ा भाई टर्न हो जा। अब देखते हैं तो ये अभी नहीं हो पा रहा है, इसको साइड करना पड़ेगा। तो ये वाला पेन हटा देते हैं, अब देखते हैं। ओके तो गाइस ये कुछ इस टाइप से यहाँ पे बंद हो गया है। तो मैक्स टू मैक्स आप इसमें जो स्टोर कर सकते हैं वो आपने यहाँ पे देखा कि आपके सारे Geometry Box के टूल्स इसमें आ जाएंगे। एंड ऊपर गाइस आप एक्सटर्नली इसमें यहाँ पे one two three four five, basically एक तो मैकेनिकल पेंसिल है उसको भी काउंट कर लेंगे तो आप पांच चीज़ें इसमें ऊपर रख पाएंगे। तो I guess अगर आप इतना स्टेशनरी कैरी करते हैं तो उसके लिए ये सफिशिएंट रहेगा। अगर आप कोशिश करते हैं इससे ज़्यादा स्टेशनरी रखने की तो गाइस इसमें वो पॉसिबल आप नहीं हो पाएगा। तो बेसिकली आप इसमें कैरी कर सकते हैं चार pen with a mechanical pencil. इसका जो कंपास है उसको भी हम यूज़ करके देख लेते हैं गाइस। यहाँ पे मैंने जो इसके साथ मैकेनिकल पेंसिल आई थी उसको यहाँ डाल दिया एंड इसको यूज़ करके देखते हैं। तो यहाँ पे मैंने सर्कल बना के देखा गाइस, तो काफ़ी अच्छे से सर्कल बन गया है। एक छोटा सर्कल मैं ड्रॉ करके देखता हूँ कि भाई ये लिफ्ट अप तो नहीं होता है। तो यहाँ पे हमने इसको रीसेट किया एंड एक छोटा सर्कल मैंने ऊपर से बना के देखा तो ओके, ऊपर इसकी होल्डिंग पोजीशन भी मुझे अच्छी लगी एंड आप इजीली इससे सर्कल बना सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं आती है। तो गाइस सब सवाल उठता है क्या हमको ये two in one geometry box लेना चाहिए। तो गाइस आप यहाँ देख सकते हैं कि ये वाला जो बॉक्स आता है ना, इसका जो प्राइस है फॉर टू हंड्रेड रुपीज़। यहाँ पे आपको काफ़ी सारे Geometry Box देखने को मिल जाते हैं जो सिमिलर रेंज में प्राइस है। आप अगर यहाँ पे देखेंगे तो आपको फेबर कासल का सेंट्रॉइड मिलेगा, कैमलिन का एग्जाम मिल जाएगा। तो ये सभी बॉक्सेस आपको अंडर वन फिफ्टी रुपीज़ मिल जाते हैं। कैमलिन का नोवा एंड आपको क्लासमेट का इन्वेंटो भी देखने को मिल जाता है। तो ये सभी बॉक्सेस आपको अराउंड वन फिफ्टी, वन ट्वेंटी फाइव इस रेंज में इजीली देखने को मिल जाते हैं। काफ़ी अच्छी क्वालिटी ऑफर करते हैं। इन सभी के रिव्यू चैनल पे अवेलेबल है, मैं यहाँ पे लिंक कर दूंगा तो आप देख सकते हैं उनको भी। बट गाइस इस बॉक्स में एडवांटेज क्या होता है कि आपको टूल क्वालिटी तो इन जैसी ही मिलती है, बस यहाँ पे आपको एक्सटर्नली एक केस मिल जाता है जिसमें आप एटलीस्ट चार से पाँच पेन ज़्यादा स्टोर कर पाएंगे और साथ ही साथ इसका जो डिज़ाइन है वो थोड़ा सा यहाँ पे यूनिक देखने को आपको मिल जाता है। एंड मैकेनिकल पेंसिल इसमें दो आती हैं। तो फॉर that thing guys यहाँ पे फिफ्टी रुपीज़ ज़्यादा देना इनके ऊपर, अगर आपको इसका यूज़ है, अगर आपको ज़्यादा स्पेस का यूज़ लगता है तो उस केस में गाइज डेफिनेटली ये वर्थ it रहेगा, क्योंकि इसमें केस में डेफिनेटली थोड़ी स्पेस ज़्यादा है एज कंपेयर टू ये वाले बॉक्सेस। एंड अगर आप टू हंड्रेड से थोड़ा ऊपर जाते हैं, अगर आप बात करते हैं two fifty and three hundred rupees तक के बजट की, तो गाइज यहाँ पे मेरे पास ये कुछ ऑप्शन आ जाते हैं। तो यहाँ पे आपको देखने को मिलते हैं गाइज ये चार ऑप्शन यहाँ पे टू फिफ्टी टू थ्री हंड्रेड के बजट में। रेनॉल्ड्स का कैलिबर जो आता है यहाँ पे आपको काफ़ी अच्छा केस देखने को मिलता है, टूल क्वालिटी तो सिमिलर है बट ये काफ़ी अच्छे केस के साथ आता है। तो अराउंड टू एट्टी टू सेवेंटी इसका प्राइस चल रहा था एंड एक बार सेल में टू फिफ्टी भी मैंने देखा था। तो ये भी उस प्राइस में अच्छा बॉक्स है अगर आपको केस चाहिए तो। Then अगर आपको टूल क्वालिटी के लिए जाना है तो आप जा सकते हैं गाइज मैपेड के साथ। तो यहाँ पे आपको मैपेड के सिलेक्शन कॉलेज सीरीज या फिर नाइन पीस और इलेवन पीस में स्टडी स्ट्रॉप सेट मिल जाते हैं, तो ये आपको टू हंड्रेड अराउंड में पड़ जाता है। तो अगर आपको स्पेस नहीं चाहिए, टूल क्वालिटी अच्छी चाहिए तो आप इनके साथ जा सकते हैं। एंड अगर आपको बैलेंस चाहिए सभी चीज़ों का जो लुक में भी थोड़ा अच्छा लगे तो आप क्लासमेट एस्टेरॉइड के भी साथ जा सकते हैं। बट अगेन गाइस इसका जो प्राइस है वो थोड़ा सा ज़्यादा है। तो गाइस मैंने आपको डिटेल में बता दिया कि किस किस टाइप के बॉक्स आपको किस रेंज में मिल जाएंगे एंड उसके हिसाब से अब आपको ये लेना है कि नहीं, ये आपका डिसीजन है। तो मुझे आप कमेंट सेक्शन में लिख के बताएं कि भाई आपको इन सभी Geometry बॉक्सेस में कौन सा पसंद आया And specifically Camlin two in one के बारे में आपका क्या रिव्यू है एंड अगर आपने इसको यूज़ किया है तो अपना फीडबैक ज़रूर लिख के बताएं। मैं मिलने वाला हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप हमारे ये दो वीडियो चेकआउट कर सकते हैं। I will see you in the next one, till then guys take care, bye bye.